जी हमारा हिमाले असाइटिय सस्कति योग परवरण मंच है जो पांच सादों से दियमित बाबा भलकु समरिती कालका शिमला यात्रा आयूजित कर रहा है। इस यात्रा का में मतसद यही था कि हम जो हमारे हीरो है बाबा भलकु कि जिनका हिंदुस्तान तिबत रोड में एक मजदूर के नादे बहुत बड़ा योगदान रहा है और यह भी माना जाता है कि कालका शिमला रेल का सर्वे जब ब्रिटिश इंजिनियर नहीं कर पा रहे थ और उन्होंने परवानु दरकालका से आगे शिमला तक सर्वे किया था और उनके साथ भी बहुत सी किपदंतियां जूड़ी हुई है और आप देख रहे हैं कि हिंदुस्तान तिबत रोड जब बना था तो कितना दुर्गम के नौर था शिमला के लिए रास्ते कोई नहीं तो उस ताइम अंग्रेजों ने तो उनको सर्टिफिकेट दे रखे उसमें बाकाइदा मेंशन कर रखा है कि भलकू एक कोई दिब्वे शक्ति उसके पास ती कि जब हमारे हम सर्वे में फेल हो जाते थे तो वो पहार चड़ लेता था तो मतलब जैसे कोई जानवर होते हैं कि भई बिना उसके पाहर चड़ लेते थे तो उसी तरह वो भी एक्टिफ था तो उसको ओवेशेर की उपादी भी दी थी अनपड़ थे हो तो उनको ओवेशेर की उपादी अंग्रेजों ने दी थी तो हम उन्हीं की समरिती में और उन्हीं की समरिती को ध्यान में रखते ह तो हम तमाम उन मजदूरों के लिए से यात्रा को समर्पित करते हैं, जो हिंदुस्तान तिबरोड जिन्हों ने बनाया, जिन्हों ने कालकर शिमला रोड बनाया, उसको मिशीने नहीं उती थी, यहाथ से यह रोड बना था, और कई लोग शहीद भी हो गये से, तो यात्रा उ इन में हम चलती ट्रेन में स्टेश्टों के नाम पर गोश्टियां करते हैं, जिसे शिमला सत्र होगा, उखुविता के लिए समर्पिते हैं, समरहिल सत्र होगा, वो खानी के लिए, गीत संगीत के लिए हैं, और इसमें दो तिन सालों से फ्रोप्ट इंडिया से लेखका थी इसमारी में और लाष़ पंदरा लेखके पये जो कानपूर से हैं, मुम्बई से हैं, लक्नाओं से हैं, और एम्धाबास से हैं, मद्य प्रदेश से हैं, देली से हैं, चंडिगर से हैं, और हीमाचनल के हमारे मंच्ट के स्पस्यत अर दूसरे तहीर आत्रा आसकत्म विए, और बाबा भलकु का जो गाउं है चायल से 8 किलोमेटर दूर जाजा गाउं उनके परिजनों से मिलेंगे जो छटी साथी उपीडी के हैं और उनसे बाचीर करेंगे